Hello friends, myself doctor Mayur Saita and इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आउटलेट ऑफ the thorax के बारे में। Thoracic outlet कि जहाँ से Thorax में से चीज़ें जो है वो बाहर जाती है, तो उसके लिए एक ही चीज़ दिमाग में आती है यहाँ पे, जिसका नाम है Diaphragm. एक्चुअली इसका नाम जो है वो है एब्डोमिनोथोरेसिक Diaphragm, बट उसको शॉर्ट के लिए हम उसको Diaphragm भी बोलते हैं। जो आपको यहाँ पे ऐसे डोम शिफ्ट जो है वो दिखेगा, उसकी Boundaries कौन-कौन सी है, उसमें से कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स जो है वो पास आउट होते हैं, जिसके लिए दो तरीके की openings, एक है मेजर openings और दूसरी है माइनर openings, एंड कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स जो है वो इसमें से पास आउट होते हैं, सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। Let's begin the topic. तो सबसे पहले यहाँ पे जो है लंग्स जो है, जो इस लेवल पे जो है यहाँ पे एंड होते हैं, और जो Diaphragm जो है उसके जस्ट नीचे जो है वो सिचुएटेड है, और उसको अगर ऊपर के व्यू से अगर देखना है तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे। सो ये जो Diaphragm है उसके एंटीरियर जो अटैचमेंट जो है वो है यहाँ पे ज़िफॉइड प्रोसेस। अगर हम बोल सकते हैं lower end of the sternum, उसकी भी जो है वो पोस्टीरियर साइड पे जो है वो Diaphragm अटैच्ड है। उसकी पोस्टीरियर साइड वो कहाँ पे अटैच्ड है तो वो याद रखना है अपने यहाँ पे the last thoracic vertebra, जिसका नाम है टी ट्वेल्व thoracic vertebra, वहाँ पे जो है उसका अटैचमेंट है, ठीक है, posterior side. And on to the sides, sides में वो किसके साथ अटैच्ड है तो वो अटैच्ड है यहाँ पे रिब्स के साथ। कौन कौन सी रिब्स है जिसके साथ वो अटैच्ड है, तो हम सिंपली बोल सकते हैं कि lower, uh, seventh to twelfth thoracic जो वर्टेब्रा है उनके कार्टिलेज एज वेल एज उनकी जो स्पेसेस बीच में है उनके साथ जो है वो अटैच्ड है। अब ये Diaphragm को जो है, अ, एब्डोमिनोथोरेसिक Diaphragm बोलते हैं, वो बात सब बराबर है, मगर ये जो Diaphragm है वो कैसा, किससे बना हुआ है, तो इसको बोल सकते हैं मस्कुलो टेंडिनस पार्ट। क्यों मस्कुलो बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है मसल फाइबर्स जो है वो दिखेंगे, इसके अंदर कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशंस भी होता है एंड ये इंस्पिरेशन में मेनली जो है वो हेल्प करता है। खास बात Diaphragm की ये है कि इसमें जो टेंडिनस पार्ट जो है वो यहाँ पे बीच में है और जो मस्कुलर पार्ट जो है वो यहाँ पे पेरिफेरी में है। तो एक ऐसा मसल जिसके अंदर टेंडन वाला भाग बीच में एंड मसल वाला पार्ट जो है वो साइड में है। तो अटैचमेंट याद हो गए हैं सारे, ज़िफॉइड प्रोसेस यहाँ पे सेवन टू, अ, ट्वेल्थ जो ये आपको दिख रही है उसकी वर्टेब्रा एंड यहाँ पे जो है टी ट्वेल्व।
अब अगर हम बात करें कि इसको कौन कौन सी openings है इसके अंदर और किस तरीके से जो है वो पास आउट होती है तो उसके लिए एक आप साइड व्यू से स्कीमेटिक डायग्राम जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं, जिसके अंदर आप जो है ऊपर का मैन्यूब्रियम, नीचे का जो है वो body of the sternum part and उसके नीचे जो है वो जिपॉइड प्रोसेस एंड पीछे की साइड जो है इस तरीके से ऐसे कर्व बनाना है, यस, एंड उस कर्व के अंदर जो है वो है हमारी थोरेसिक वर्टेब्रास, उसका नाम नंबरिंग वो हम यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऊपर के साइड हो जाएगा Thoracic outlet और जो वर्टेब्रा होगी वहाँ पे टी वन, और ये वाला जो लेवल जो है मैन्यूब्रियम और उसका उस लेवल पे जो है lower border of the T four आएगी। अब बीच में जो है मैं T two and T three जो है डाल देता हूँ, ठीक है। और फिर यहाँ पे सबसे मोस्ट लोअर जो है वो टी ट्वेल्व है और यहाँ पे five six seven eight nine ten and यहाँ पे जो आ जाएगी इलेवन, ठीक है। तो अभी यहाँ पे Diaphragm अगर साइड के व्यू से आपको डालना है तो सिंपली आप जो है इस तरीके से एक डोम जो है वो यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे पीछे की साइड में गैप इसलिए रख रहा हूँ कि एक्चुअली यहाँ पे भी एक ओपनिंग है जिसको बोलते हैं एओर्टिक ओपनिंग। सो दो दो के लेवल पे टी ट्वेल्व पे हमने एओर्टिक ओपनिंग याद रख ली, उसके बाद दो माइनस करो तो यहाँ पे जो टी टेन होगा वहाँ पे आ जाएगी इसोफेजियल ओपनिंग, और सबसे ऊंचा और बीच का जो टेंडिनस पार्ट है वहाँ पे कौन सी ओपनिंग आ जाएगी, तो टी एट लेवल पे यहाँ पे आ जाएगी इंफीरियर वेना केवल ओपनिंग। तो इस तरीके से एक डोम बनाने के बाद आप यहाँ पे टी एट लेवल पे जो ओपनिंग है जिसका हम बोल सकते हैं इंफीरियर वेना केवल ओपनिंग, यहाँ पे से मेनली जो है वो इसोफेगस जो है वो पास आउट होती है, तो इसलिए हम बोल देंगे इसको T ten level. Okay fine, मतलब वो टी टेन लेवल वर्टेब्रा पे है इसलिए, और यहाँ पे जो है वो एओर्टिक ओपनिंग। और बट एग्ज़ाम के अंदर जो आपको डायग्राम बनाना है Diaphragm का, वो बुक के अंदर दिया हुआ जो ये डायग्राम है वो सबसे बेस्ट होगा, जिसको बेसिकली जो है वो ऊपर से अगर आप जो है वो उसको देखें तो वो किस तरीके से जो है आपको दिखेगा, और उसको फ्लैट करके जो है वो बनाया गया है। स्कीमेटिक है, यहाँ पे आपको सात से लेके बारह वर्टेब्रा भी दिखाई दी है। यहाँ पे जो है स्टर्नम का पार्ट है और पीछे की साइड जो टी ट्वेल्व आएगी वहाँ पे एक ओपनिंग आ जाएगी, क्योंकि वहाँ पे एक आर्क्यूट लिगामेंट होता है जिसके कारण वो ओपनिंग बनती है वहाँ पे वो टी ट्वेल्व। अब बात कर लेते हैं कि भाई ये सारी जो openings है उसमें से क्या-क्या पास आउट होता है। तो सबसे पहले याद रखेंगे टी ट्वेल्व लेवल ओपनिंग जिसको एओर्टिक ओपनिंग बोलते हैं, और वहाँ से तीन मेन स्ट्रक्चर जो है वो याद रखने हैं।
एक सबसे मेन वो है एओर्टा और उसके जो राइट साइड जो है वहाँ पे याद रखनी है azygos vein and thoracic duct. और ये ओपनिंग एक्चुअली Diaphragm के अंदर नहीं बोल सकते, एक्चुअली ये Diaphragm के और टी ट्वेल्व वर्टेब्रा के बीच में ओपनिंग है। या तो it's a space, it's not a exact opening in the diaphragm, diaphragm and vertebra के बीच, और शेप उसका राउंडेड है और ये Diaphragm का कॉन्ट्रैक्शन वगैरह भी होता है, इस स्पेस के अंदर कोई चेंज नहीं होता। दूसरी अगर हम ओपनिंग की बात करें तो जिसका नाम है इसोफेजियल ओपनिंग, और इसमें से मेनली पास होती है इसोफेगस, फिर दो वेगस नर्व बराबर, जिसमें राइट पोस्टीरियर होती है और लेफ्ट जो है स्लाइटली एंटीरियर। और उसके बाद यहाँ पे जो आर्टरीज और वेन्स आपको दिख रही है वो है left gastric artery and left gastric vein के ब्रांचेस की जो इसोफेगस को यहाँ पे सप्लाई करते हैं, क्योंकि इसोफेगस जो है सर्वाइकल लेवल पे उसका blood supply thorax and abdominal level पे तीनों पे अलग अलग है। और ये एक एलिप्टिकल शेप है और जब Diaphragm का कंट्रैक्शन होता है तो ये स्पेस जो है वो छोटी होती है क्योंकि ये मस्कुलर पार्ट में है इसलिए। तीसरी अगर हम ओपनिंग की बात करें जो है इंफीरियर वेना केवल ओपनिंग, जिसके साथ साथ मेनली एक नर्व पास आउट होती है जिसका नाम है राइट फ्रेनिक नर्व। और जो ये इंफीरियर वेना केवल ओपनिंग है वो यहाँ पे टेंडिनस पार्ट के अंदर है, तो इसलिए अगर Diaphragm का कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ये टेंडन जो है वो पेरिफेरल साइड जो है पुल आउट होता है, तो ये स्पेस बड़ी होगी। तो इसके हम सिंपली बोल सकते हैं कि जब Diaphragm का कॉन्ट्रैक्शन होगा तो बेसिकली ये स्पेस जो है वो बड़ी होगी और वीनस रिटर्न जो है वो इंक्रीज होगा। तो इस तरीके से तीनों के तीनों लार्ज स्पेसेस जो है वो कंप्लीट हो जाते हैं T eight, T ten and T twelve level पे। अब हम स्मॉल स्मॉल ओपनिंग की अगर हम बात करें तो सबसे मेन जो एक ओपनिंग याद रखनी है यहाँ पे कि ये जो जिपोइड प्रोसेस होती है यहाँ पे साइड्स में, दोनों लेटरल साइड्स में जो छोटी ओपनिंग है जिसको बोलते हैं हम फोरामेन ऑफ मॉर्गैगनी। और इस जो फोरामेन ऑफ मॉर्गैगनी जो है इसमें से जो मेन वेसल्स जो है जो यहाँ से पास आउट होती है जिसका नाम है एपिगैस्ट्रिक। कौन सी एपिगैस्ट्रिक? सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक वेसल्स, उसकी artery as well as vein. So superior epigastric vessels जो है इस फोरामेन मॉर्गेगनी के लेवल से जो है वो पास आउट होते हैं। एक छोटी सी ओपनिंग है। और पीछे की साइड अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो ओपनिंग है उसमें Diaphragm में जो अपने डायग्राम से अच्छा याद रहेगा, पर ये जो वेसल्स है जिसका नाम है सब कॉस्टल आर्टरी, सब कॉस्टल वेन एंड यहाँ पे आ जाएगी उसकी सब कॉस्टल नर्व्स।
ये तीनों चीज़ें, तो ये तीनों चीज़ें जो है वो यहाँ पे लेटरल साइड में से जो है वो पास आउट होती है। मतलब कि Diaphragm जो पीछे की साइड अटैच्ड है वहाँ पे एक दो छोटे से आर्क्यूट लिगामेंट है। कौन कौन से? मीडियल वाला है उसको बोल देंगे मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट, जो लेटरल वाला है उसको बोल देंगे लेटरल आर्क्यूट लिगामेंट। एंड ये जो लेटरल आर्क्यूट लिगामेंट है वहाँ से जो छोटी सी ओपनिंग बनती है वहाँ से ये सब कॉस्टल वेसल जो अभी हमने थ्री डी सॉफ्टवेयर में देखी, जिसमें वान, वेन, आर्टरी, नर्व जो है वो पास आउट होते हैं। और जो मीडियल आर्क्यूट है वहाँ पे जो चेन है जिसका नाम है सिंपैथेटिक चेन, जो सिंपैथेटिक चेन जो है वो वहाँ पे होती है। अब सिंपैथेटिक चेन देखने के लिए यस it is here, तो ये जो सिंपैथेटिक चेन है यहाँ पे, ये सारे सिंपैथेटिक के गैंग्लियाज जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, यस, तो ये सिंपैथेटिक गैंग्लियाज जो है वो वहाँ पे मीडियल आर्क्यूट लिगामेंट है वहाँ पे होते हैं। और बात करें कि दो क्रस, तो बेसिकली Diaphragm का जो दो क्रस यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, जिसमें से बड़ा वाला जो है वो राइट क्रस एंड जो छोटा वाला है that is the left crus. तो इस तरीके से ये राइट साइड ही है वैसे तो, तो ऐसे देखेंगे तो ये राइट क्रस एंड ये जो है वो left crus of the diaphragm जो है वो हो जाएगा। और वहाँ से जो उसके क्रस जो है वहाँ पे से जो मेन नर्व पास आउट होती है वो याद रखनी हो तो ऊपर की तरफ है ग्रेटर स्प्लैंक्निक एंड नीचे की तरफ है लेसर स्प्लैंक्निक की, जो बेसिकली एब्डोमिनल ऑर्गन्स खास करके जीआईटी ट्रैक जो है उसके ऑर्गन को मेनली सप्लाई करने का काम करता है। तो इस तरीके से सारी जो छोटी स्पेसेस है वहाँ पे median arcuate ligament, lateral arcuate ligament और वहाँ से मीडियल में sympathetic, subcostal veins and nerves and crus के अंदर जो है वो greater and lesser splanchnics nerve वगैरह जो है वो पास आउट होती है। अगर हम इसकी बात करें अप्लाइड के बारे में तो ये जो इन Diaphragm है वो मेनली जो है वो इंस्पिरेशन में जो है वो हेल्प आउट करता है। और ये कौन सा डायमीटर इंक्रीज करता है, तो जब ये कॉन्ट्रैक्शन होता है तो इट्स गो स्लाइटली डाउन, और नीचे की साइड अगर जब जाएगा तो बेसिकली जो वर्टिकल डायमीटर है Thorax का वो मेनली इंक्रीज होगा। और जो रिलैक्सेशन जो है that is the passive process जो कि लंग्स के रिकोलाई से ही मेनली होती है। तो और सबसे लोएस्ट Diaphragm कब होता है, इनटू द सिटिंग पोजीशन. इसलिए कभी ब्रीथलेसनेस वगैरह हो रहा है तो सिटिंग पोजीशन और उसमें भी जो हैंड जो है वो साइड्स में रखे तो बेसिकली जो है that is the most comfortable position for the breathing. So ये है इस वीडियो का एंड। Thanks for listening.